Foreign saving account open करने की ये पहली वीडियो है। इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको कंप्लीट जानकारी देने वाला हूँ कि कैसे आप Standard Charted Bank में अपना एक सेविंग अकाउंट कैसे ओपन कर सकते हैं। Standard Charted Bank एक ब्रिटिश मल्टीनेशनल Bank है जिसकी हेडक्वार्टर आपको लंदन, यूके और अमेरिका में देखने को मिलेंगे। साथ ही साथ यदि आप इंडिया में रहते हैं और आप अपना एक विदेश में सेविंग अकाउंट ओपन करवाना चाहते हैं या विदेशी Bank में अपना सेविंग अकाउंट ओपन करवाना चाहते हैं तो ऐसे में आप Standard Charted Bank की ओर जा सकते हैं। यह Bank आपको सेविंग अकाउंट ओपन करने के साथ साथ क्रेडिट कार्ड भी ऑफर करता है और अकाउंट ओपन करने के बाद यहाँ पर आपको कई सारी फैसिलिटीज़ देखने को मिल जाती है, जैसे कि आपको यहाँ पे इंटरनेट बैंकिंग की सुविधा भी देखने को मिलेगी और साथ ही साथ गाइस यहाँ पे आपको मोबाइल बैंकिंग की सुविधा भी देखने को मिलेगी, डेबिट कार्ड भी यहाँ पे देखने को मिलेगा और साथ ही साथ गाइस यहाँ पे आपको रिवॉर्ड पॉइंट्स की फैसिलिटी भी देखने को मिल जाती है। यदि आप लोन वगैरह लेना चाहते हैं तो वो भी सुविधा यहाँ पे देखने को मिल जाती है। तो काफ़ी ज़्यादा बेनिफिट के साथ यह Bank आता है और आपको सिर्फ अकाउंट को ओपन करने के लिए के वाई सी डॉक्यूमेंट आपके पास में होने चाहिए और यदि गाइज आपके पास में आधार कार्ड, पैन कार्ड और साथ ही साथ आधार लिंक मोबाइल नंबर आपके पास में मौजूद है तो इसे आप घर बैठे सिर्फ कुछ स्टेप्स को फॉलो करके आसानी से इस Bank अकाउंट को ओपन कर सकते हैं। दोस्तों मेरा नाम है साहिल और मैं आपको इस चैनल पर पिछले दो सालों से आपको Online सेविंग अकाउंट कैसे ओपन करते हैं, ऑनलाइन लोन कैसे लेते हैं, इसके बारे में कंप्लीट जानकारी देता रहता हूं। तो इसलिए मेक श्योर आपने यदि पहली बार आप हमारे चैनल पर विजिट करें तो मेक श्योर चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर दीजिए ताकि आपको न्यू अपडेट सबसे पहले मिल जाए। और यदि गाइस आपके मन में किसी भी तरह का सवाल है, डाउट है या कुछ भी आप हमसे पूछना चाहते हैं तो नीचे कमेंट कर सकते हैं। तो चलिए गाइस इस वीडियो को शुरू करते हैं। Standard Charted Bank में अपना एक डिजिटल सेविंग अकाउंट ओपन करने के लिए सबसे पहले आप अपने मोबाइल में कोई भी एक ब्राउज़र को ओपन कर लेंगे और आपको गूगल पे जस्ट सर्च कर लेना होगा Standard Charted Bank. जैसे आप गूगल पे इतना सर्च करेंगे इसके बाद आपके सामने Standard Charted Bank की ऑफिशियल वेबसाइट देखने को मिल जाता है। तो सबसे पहले आपको इसकी ऑफिशियल वेबसाइट को ओपन कर लेना है। जैसे आप Standard Charted Bank की ऑफिशियल वेबसाइट को ओपन करेंगे कुछ इस तरीके से आपको ऑप्शन देखने को मिल जाता है और यहीं पे आपको अकाउंट एंड डिपॉजिट करके एक सेक्शन मिले देखने को मिलेगा। तो जस्ट आपको इसी ऑप्शन पर क्लिक कर देना होगा। जैसे आप इस ऑप्शन पर क्लिक करेंगे यहाँ पे कुछ प्रोसेसिंग होना स्टार्ट हो जाती है और यहाँ पे जैसे कि एम्प्लॉय बैंकिंग सेविंग अकाउंट देखने को मिल जाएगा, प्राइम सेविंग अकाउंट देखने को मिल जाएगा, साथ ही साथ नीचे जाएंगे तो सुपर वैल्यू अकाउंट देखने को मिल जाएगा, apply for access plus saving account देखने को मिल जाएगा। साथ ही साथ यहाँ पे फैमिली सेविंग अकाउंट भी है, ई सेवर सेविंग अकाउंट भी है और भी कई सारे अकाउंट है जिन्हें आप ओपन कर सकते हैं। बाकी अभी हम जो अकाउंट ओपन करने वाले हैं वो एक यहाँ पे three in one saving account होने वाला है, जैसे कि अभी आप स्क्रीन पर देख सकते हैं three in one saving account. तो जस्ट आप हमें इस पर क्लिक कर लेना है। जैसे हम इस पर क्लिक करते हैं तो यहाँ पे कुछ प्रोसेसिंग होना स्टार्ट हो जाती है। थोड़ा सा इस तरीके से नीचे ही स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पे आपको एक सेविंग अकाउंट भी देखने को मिलेगा, डीमेट अकाउंट भी देखने को मिलेगा और साथ ही साथ गाइस यहाँ पे आपको ट्रेडिंग अकाउंट भी देखने को मिलेगा। तो थ्री इन वन अकाउंट आपको यहाँ पे देखने को मिलने वाला है। यहाँ पे इसके कुछ बेनिफिट फीचर्स के बारे में बताए हुए हैं, जैसे कि प्रोफेशनल ब्रोकरेज रेट यहाँ पे एंजॉय कर सकते हैं, फोर एक्स रिवॉर्ड पॉइंट्स है और मार्जिन आपको अगेंस्ट फोर एक्स देखने को मिलेगा। ओपन ओनली आप तीन अकाउंट सीधे एक ही अकाउंट को ओपन करके तीन अकाउंट ओपन कर सकते हैं। और भी यहाँ पे इसके फैसिलिटीज़ दी गई है, जैसे कि आप ऑनलाइन ट्रेडिंग कर सकते हैं, ऑनलाइन आप शेयर खरीद सकते हैं, पैसे वगैरह यदि आप सेविंग करना चाहते हैं तो वो भी कर सकते हैं, फिक्स डिपॉजिट में इन्वेस्टमेंट वगैरह करना चाहते हैं तो वो भी आप कर सकते हैं। एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया और डॉक्यूमेंट्स के बारे में बात, बात की जाए तो आपके पास में आधार कार्ड, पैन कार्ड होने ज़रूरी है। इंपॉर्टेंट यहाँ पे डिक्लेरेशन फॉर्म है, यहाँ पे बताया गया है कि आपके पास में original Aadhaar card, PAN card होना चाहिए, आपका सिविल स्कोर भी बढ़िया होना चाहिए यदि आप इस Bank में अपना सेविंग अकाउंट ओपन करवाते हैं। साथ ही साथ गाइस यहाँ पे आपके पास में आधार लिंक मोबाइल नंबर भी होना चाहिए। यहाँ पे कुछ टर्म ऑफ कंडीशन है जिसको आपको यहाँ पे पहले रीड कर लेना है। साथ ही साथ गाइस अभी मैं आपको बताता हूँ अकाउंट को ओपन कैसे करना है। अकाउंट को ओपन करने के लिए यहाँ पे अप्लाई नाउ बटन ऑप्शन पर क्लिक कर लेना है। इस तरीके से एक डिक्लेरेशन फॉर्म आएगा। इस डिक्लेरेशन फॉर्म को आप यहाँ पे प्रोसीड बटन पर क्लिक कर देंगे। जैसे आप प्रोसीड बटन पर क्लिक करेंगे, यहाँ पे ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन करने के लिए एक न्यू एप्लीकेशन फॉर्म आ जाता है। आप न्यू यूज़र के लिए आवेदन कर रहे हैं तो सबसे पहले आप अपना नाम यहाँ पे दर्ज कर लेंगे। तो चलिए गाइज मैं यहाँ पे अपने क्लाइंट का नाम डाल लेता हूँ और यहाँ पे आपका उसका आपको यहाँ पे ईमेल आईडी भी यहाँ पे आपको एंटर कर लेना है। जैसे आप ईमेल आईडी एंटर कर लेते हैं, इसके बाद गाइस आपको नीचे आपको एंटर कर लेना होगा अपना मोबाइल नंबर। तो चलिए मैं अपना यहाँ पे ईमेल आईडी यहाँ पे एंटर कर देता हूँ। ओके, इसके बाद गाइस यहाँ पे आपको अपना यहाँ पे मोबाइल नंबर एंटर करेंगे, वो जो कि आधार कार्ड से लिंक होना चाहिए। इसके बाद प्रोडक्ट टाइप देखने को मिल जाता है, तो जस्ट आपको प्रोडक्ट टाइप पर क्लिक करेगा, three in one saving account पर क्लिक कर देना है। सिटी आप चूज़ करेंगे, जिस भी सिटी में अभी आप रहते हैं उस सिटी को आपको चूज़ कर लेना है। तो बहुत सारी सिटीज़ है इंडिया में जहाँ पे भी आप रहते हो तो वो आप चूज़ कर लेंगे। तो जो हमारा क्लाइंट है वो अभी दिल्ली में रहता है, तो हमें यहाँ पे दिल्ली चूज़ कर लेना है। और इसके बाद आप गाइज आपको इस एप्लीकेशन फॉर्म को यहाँ पे सबमिट कर लेना है। जैसे आप सबमिट क्लिक करेंगे तो इसके बाद यहाँ पे थैंक यू फॉर विजिटिंग करके एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा और आपका जो सक्सेसफुली आपका Standard Charted Bank में ऑनलाइन आवेदन हो चुका है Bank अकाउंट को रिलेटेड। अब Bank की ओर से एक कॉल आएगा और आपको अकाउंट ओपनिंग करने के बारे में कंप्लीट जानकारी दी जाएगी। अब आपको बस सिर्फ क्या करना है, आपको अपने डॉक्यूमेंट लेके जाना है, जैसे कि आधार कार्ड आपके पास में होना चाहिए, पैन कार्ड आपके पास में होना चाहिए और और दो फोटो आपको लेके अपने नज़दीकी ब्रांच में जाना और वहाँ से आप जैसे इन डॉक्यूमेंट को सबमिट करेंगे अपनी ब्रांच में तो आपके अकाउंट की डायरेक्ट की डायरेक्ट केवाईसी कंप्लीट कर दी जाएगी और केवाईसी होने के बाद आपका अकाउंट यहाँ पे ओपन कर दिया जाता है। अकाउंट ओपन करने के बाद यहाँ पे आपको डेबिट कार्ड की सुविधा तुरंत के तुरंत दे दी जाती है और चेकबुक की सुविधा भी आपको तुरंत के तुरंत दे दी जाती है। आप Standard Charted की मोबाइल एप्लीकेशन को गूगल प्ले स्टोर से डाउनलोड करके इसकी मोबाइल बैंकिंग का इस्तेमाल कर सकते हैं और यहीं से आप recharge, bill payments, online ट्रांजैक्शन और पैसे भेजने जैसे काम कर सकते हैं। तो गाइस इस आसान प्रक्रिया की सहायता से आप फ़ौरन के इस Bank में आसानी से अपना Savings Account open कर सकते हैं। और गाइस इसमें लगातार आपको वीडियो देखने को मिलेगी, कम से कम 25 से 30 वीडियोज़ आने वाली है फ़ौरन के Savings Account आप कैसे ओपन कर सकते हैं इंडिया में, तो इसके रिगार्डिंग वीडियोस आने वाले, तो इसलिए मेक श्योर चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को अवश्य प्रेस कर लीजिए ताकि आपको आने वाले न्यू अपडेट सबसे पहले मिल जाए। दोस्तों मिलते हैं एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, thank you so much.